हेलो वीवर्स, असलाम लेकुम, मैं हुरोशन, आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं गाजर का हलवा बनाने की रेसिपी विदाउट खोया का बनाएंगे लेकिन टेक्स्चर उसी तरह का आएगा जैसे हमने इसमें खोया डाला हुआ है और बिल्कुल दानेदार देख सकते हैं बहुत ही टेश्टी बहुत ही अच्छा हलवा बन कर त्यार होता है तो मैं बिल्कुल ऐसे इस तरह से मैं दिखा रही हूँ देख पारे होंगे लग रहा है ना कि इसमें खोया डाला हुआ है तो ये मैंने विदाउट खोया का बनाया हुआ है बहुत ही टेश्टी तो चलिए बनाना शुरू करते हैं मेरे तरीके से तो हमने एक केजी गाजर को कदूकस कर लिया है इसको धोकर छील लिया था और इसको कदूकस कर लिया है और हम एक कड़ाई ही चड़ाते हैं और इसमें हम फुल क्रीम दूद ले रहे हैं देख रहे हैं कितनी अच्छी मलाई है इसमें तो इस तरह से हमने पहले ही इसको अच्छी तरह से दूद को गरम कर लिया था ये 750 एमिल है तो एक केजी गाजर के लिए 750 एमिल दूद बहुत परफेक्ट होता है इसी की वज़ा से विदाउट खोया का ये टेस्ट खोया जैसा आता है तो हमने इसमें पूरा ये मलाई भी डाल दिया है और इसको बिच-बिच में चलाएंगे और इसको उबाल आने देते हैं तो देख पा रहे होंगे ये गरम हो गिया है और उबाल आने लगा है तो इसमें हम डाल देते हैं गाजर को तो grate किया हुआ गाजर का हलवा बहुत ही अच्छा बनता है मैंने गाजर medium size का लिया था जादा मोटा भी नहीं लिया था और जादा पतला भी नहीं लिया था तो इस तरह से जैसे जादा लिया रहता है तो पीच वाला हाड वाला रहता है तो उससे थोड़ा सा color भी अच्छा नहीं आता है और इस तरह से red दिख रहा होगा ये बहुत ही अच्छा बन कर त्यार होता है तो सभी को mix कर लेते हैं और medium to high flame पर इसको पकाएंगे अभी थोड़ा सा ज़्यादा उबालाने के लिए हम high flame कर दे रहे हैं चार हमने crush करके इलाइची को डाल दिया है छोटी इलाइची इससे flavor बहुत ही अच्छा आता है अगर इलाइची का powder आप यूज कर रहे हैं तो उसमें आप powder last में यूज कर सकते हैं लेकिन हम पकने के लिए हमने अभी इसमें ऐसे ही डाल दिया इससे भी टेश्ट बहुत ही अच्छा आता है तो हम ढखकर बीच बीच में चलाते हुए पका रहे हैं देख पारे होंगे flame मेरा भी high है और अभी काफी ये दूद है तो इसको हमको ठिक करना है पकाना है इसी के साथ तो ये पक कर बहुत ही अच्छा हमारा दानेदार हलवा तयार होगा तो इस नए साल में मेरे तरीके से गाजर का हलवा जरू ट्राइ करें बहुत ही टेश्टी और बहुत ही इजी तरीका है और बिलकुल हलवाई की तरह शादि गया है देख पा रहे होंगे ठीक हो गया है तो इस तरह से थोड़ा सा फ्लेम हमने कम कर दिया है मीडियम फ्लेम है क्योंकि दूद कम हो गया है तो इसके साथ भी थोड़ा सा फ्लेम हम कम करके पकाएंगे इसको और यह पांच मिनट के बाद और यह सूक जाएगा तो इस तरह से मिक्स करते हुए हम पकार हैं और ये गल रहा है गल चुका है अच्छी तरह से क्योंकि ग्रेट किया हुआ गाजर बहुत जल्दी गल जाता है तो अभी से ये लग रहा है कि इसमें हमने खोया डाला हुआ है देख पा रहे होंगे और काफी ये सूख गया है इसके अंदर प चीनी लिया है इसको डाल देते हैं ग्राम में ये 200 ग्राम ये सुगर है तो मीठा इतना पर्फेक्ट है आपको अगर कम पसंद है थोड़ा सा कम डाल सकते हैं तो इस तरह से मिला कर हम इसको पकाएंगे क्योंकि चीनी घुलने के बाद और ये पानी सा हो जाता है तो मीडिय होंगे चीनी घुल चुका है और इसको हम सुखने तक पका रहे हैं तो ये काफी अच्छा पानी की तरह दिख रहा है और कलर देख रहे हैं कितना अच्छा कलर लग रहा है गाजर के हल्वे का और पानी बिल्कुल सूख गया है हलका हलका सा है तो इसमें हम घी एड करेंगे क्योंकि पहले हमने घी बिल्कुल ही यूज नहीं किया है तो घी डालने के बाद बहुत ही अच्छा शादियों वाला और हलवाई वाला टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है जिस तरह से आप शादि में गाजर का हलवा खाते हैं तो इस तरह से पानी सुखने के बाद ही लाश्ट में घी डालें तो अब हम घी इसमें डाल देते हैं लाश्ट में डालने से अच्छा इसमें टेश्ट आता है तो ये देशी घी है ये दो चमच हम इसे डाल रहे हैं तो देख पारे होंगे हमने इसमें दो चमच घी डाला हुआ है और mix कर लेते हैं अब इसमें हम कुछ dry fruits डालेंगे आपको जो पसंद हो वो इसमें आप मिला सकते हैं डाल सकते हैं लेकिन सभी को 5 मिनट के लिए इस तरह से चलाते हुए हम घी को पहले mix कर लेते हैं उसके दानी बिल्कुल ही नहीं है इसमें और बिल्कुल दानेदार दिख रहा है तो इसमें हमने लिया है बदाम थोड़ा सा काजू कटा हुआ थोड़ा सा नारियल कटा हुआ और किश्मिस हमने लिया है अपनी पसंद का कोई सा भी dry fruits डाल सकते हैं आप चाहें तो इसको घी में fry करके डाल सकते हैं हमने ऐसे ही डाला हुआ है ऐसे बहुत ही अच्छा लगता है तो सभी को mix कर लेते हैं और पांच मिनट तक इसको चलाते हुए पकार हैं है फिलेम अभी हमारा medium है और अच्छी तरह से पानी जो भी extra है वो सूख जाएगा और तब उसके बाद हम गैस को बंद करेंगे तो देख पा रहे होंगे हमारा गाजर का हलवा बनकर बिल्कुल परफेक्ट रेडी हो गिया है तो अब हम गैस को बंद कर देते हैं मैं दिखा रही हूँ आपको कितना दानेदार दिख रहा है मेरे तरीके से आप एक बाल प्रेस करें जिससे की मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके सबसे पहले तो गैस को बंद कर देते हैं और पांच मिनट के बाद हम आपको दिखा रहे हैं आपको बिल्कुल लग रहा है ना कि इसमें खोया हमने डाला हुआ है और टेस्ट बहुत ही अच्छा खाकर मेरे तरीके से एक बार जरूर ट्राइ करें एक बार जरूर मेरे तरीके से आप बनाएं तो अब हम इसको डिश आउट कर लेते हैं तो एक प्लेट में हम निकाल लेते हैं और आप मेरे तरीके से इस नए साल में जरूर ट्राइ करें और सर्दी के मौसम में ठंडी के म मौसम में गाजर बहुत ही अच्छे अच्छे मिलते हैं तो मेरे तरीके से आप जरूर बनाएं तो देख पा रहे होंगे कितना अच्छा हमारा ये गाजर का हलवा बनकर रेडी हुआ है मैं बिल्कुल पास से दिखाऊंगी तो लाइक और सब्सक्राइब करें अपने फैमली के साथ शेयर भी करें देख रहे हैं मैं बिल्कुल पास से दिखा रही हूँ बहुत ही अच्छा टेश्टी यम्मी गाजर का हलवा हमारा बना है नए तरीके से आप मेरे तरीके से एक बार जरू ट्राइ करें तो बनाएए और खाईए और कमेंट करके हमें बताइए अब हम में दीजिये इजाजत अस्सलाम लेकूम